Hello everyone, welcome back to the channel Dinesh sir live study. Twelfth के रिजल्ट तो निकल गए हैं, लेकिन दो दिन में बहुत सारे क्वेरीज आ रही है, कमेंट आ रहे हैं, बच्चे परेशान हैं जिनकी ग्रुपिंग क्लियर नहीं हो रही है। बहुत से बच्चे तो इस कंफ्यूजन में है कि यार मेरी ग्रुपिंग क्लियर हुई है कि नहीं हुई है, क्योंकि सभी लोग को ये पता है कि अगर कोई साइंस स्टूडेंट है उसे MHT CET, NEET, NATA, JEE mains जैसे एग्जाम के लिए ट्वेल्थ के अंदर उसकी पीसीएम या पीसीबी की जो ग्रुपिंग होती है 50% या 45% वो होनी चाहिए। अब आपने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश की होगी जहां पर आपको ये पता चल रहा होगा कि 50% का क्राइटेरिया है, कहीं पर आपको ये पता चल रहा होगा कि 45% का क्राइटेरिया है। बट अगर कोई स्टूडेंट है जिसका पीसीएम में 45% या 50% नहीं हो रहा तो वो क्या करे, क्या उसे फिर से एग्जाम देना चाहिए या उसके लिए कोई जुगाड़ है या कोई ऑप्शन है? तो इस वीडियो में यही सब देखेंगे कि एक्चुअल में ग्रुपिंग निकाली कैसे जाने वाली है। ओके, अगर किसी की ग्रुपिंग नहीं आ रही तो क्या उसके लिए कोई ऑप्शन है, अल्टरनेट मेथड है क्या? तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो सबसे पहले बता दें कि ग्रुपिंग क्राइटेरिया जो MHT-CET 2022 के लिए, इससे रिलेटेड मैंने एक detail video Dinesh sir channel पर डाला था और आपने वो देखा होगा, लेकिन फिर भी बहुत सारी क्वेरीज है कॉम्बिनेशन को लेके। तो अब जैसे कुछ बच्चे नीट की एग्जाम दे रहे हैं, कुछ नाटा की एग्जाम दे रहे हैं, कुछ जेई वगैरह दे रहे हैं, ओके, तो बहुत ही मतलब कन्फ्यूजन है और ग्रुप क्लियर नहीं हुआ है, तो क्या करना चाहिए? तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं नीट और नाटा के लिए। तो देखो नीट और नाटा के लिए तो स्पेसिफिक है कि 50% जो ग्रुपिंग होनी चाहिए, जैसे आपकी पीसीएम है, ओके, या पीसीबी है, नीट के लिए पीसीबी है, नाटा के लिए पीसीएम है, उसमें 50% या उससे ज़्यादा मार्क्स होना चाहिए। जिसको नहीं हो रहा है तो उसको क्लास इंप्रूवमेंट एग्जाम देना होगा। इससे रिलेटेड जो हमारा वीडियो है इस चैनल के ऊपर अवेलेबल आपको मिलेगा, आ रहा होगा या आ गया होगा, ओके, तो वो वीडियो देख लो जिसके अंदर जो जुलाई के अंदर क्लास इंप्रूवमेंट और रिपीटर एग्जाम होने वाली है उसके फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हुए हैं, तो कैसे होने वाला है। तो ऐसे बच्चे जिसकी नीट, नाटा या MHT-CET में ग्रुपिंग क्लियर नहीं हो रही है उनको वो प्रोसेस फॉलो करना है, जुलाई में एग्जाम देनी है। अभी नीट और नाटा की तो 50% ग्रुपिंग क्राइटेरिया है ही है पीसीएम के अंदर और पीसीबी, नीट के लिए पीसीबी और नाटा पीसीएम, ओके। लेकिन MHT-CET का कंफ्यूजन है कि सीईटी का क्या। तो ऑलरेडी मैंने जो वीडियो देके बताया था कि जो MHT-CET है उसमें पहले कोविड के पहले 50% का क्राइटेरिया था, लेकिन कोविड काल में जो higher and technical education minister Uday Samant ji हैं उन्होंने जो ओपन कैटेगरी के लिए यानी जनरल कैटेगरी के लिए 50% से 45% का क्राइटेरिया कर दिया था, और जो रिजर्व कैटेगरी थे उनके लिए 40%, यानी एक्चुअल में 300 में से 135 या उससे ज़्यादा मार्क्स लाना था ओपन कैटेगरी को, रिजर्व कैटेगरी को 120 या उससे ज़्यादा मार्क्स लेना था। बट जैसे कुछ बच्चे हैं उनके पीसीएम इंजीनियरिंग करना है बट पीसीएम में 130 या 32 हो रहे हैं, तो अब वो परेशान है कि मेरा 135 तो हो ही नहीं रहा ओपन कैटेगरी में, तो मैं क्या करूं, मेरे दो तीन मार्क्स से ग्रुपिंग जा रही है, तो उनके लिए एक अल्टरनेट ऑप्शन है। तो आओ चलो मैं डिटेल में बताता हूं। जो ये MHT-CET exam है, इनकी वेबसाइट से जो ब्राउचर निकाल के डिटेल में देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र का जो सीईटी सेल है उनका इंफॉर्मेशन ब्राउचर है MHT-CET 2022 exam के लिए। ये आपको वेबसाइट पे आसानी से मिल जाएगा, C T cell dot maha C T dot O R G इस वेबसाइट पर। और ये फॉर दी एकेडमिक ईयर 2022-23 है, तो इसमें जो लिखा है वही आपको फॉलो करना है। अब ये पहला पेज है, मैं डायरेक्ट आपको एलिजिबिलिटी वाले पेज पर लेकर चलता हूँ। एक ओके, एलिजिबिलिटी वाला पेज, अभी यहाँ पर इसमें सिलेबस वगैरह सब कुछ दिया है। हम्म, तो अभी देखो बेटा, सीईटी के लिए जो एलिजिबिलिटी फॉर एडमिशन है, ओके, कोई एज लिमिट नहीं है, there is no age limit, ये आपको पहले से ही पता है। ग्रुपिंग की ज़्यादा डिटेल में हम बात करने वाले हैं, ओके, ग्रुपिंग की बात करने वाले हैं। यहाँ पर देखो अभी कैंडिडेचर टाइप होता है, कोई महाराष्ट्र के डोमिसाइल कैंडिडेट होते हैं, कोई ऑल इंडिया कैंडिडेट्स होते हैं, कोई समझ रहे हो, तो अलग अलग ये कर्नाटका बॉर्डर वाले कैंडिडेट, उनके लिए अलग अलग क्राइटेरिया है। अभी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है हमारे ब्राउचर के अंदर, जो पेज नंबर आपको मैं बता दूं, पेज नंबर कौन सा है ब्राउचर के अंदर, नाइन, पेज नंबर नाइन के अंदर डिटेल में देखो, समझने की कोशिश करो, बहुत अच्छे से बताऊंगा और आपका जो पूरा कंफ्यूजन इस वीडियो में दूर हो जाएगा, पूरा कंफ्यूजन, और आपको कंफर्म भी हो जाएगा कि आपकी ग्रुपिंग हो रही है कि नहीं, आपको री एग्जाम देना है कि नहीं देना है। बहुत सारे बच्चे हैं ना यार मेरी ग्रुपिंग हो रही होगी फिर भी मैं री एग्जाम दे के क्यों मेहनत करूँ, क्योंकि क्लास इंप्रूवमेंट देना है तो ऑल सब्जेक्ट देना पड़ेगा, ऐसा दो तीन सब्जेक्ट नहीं दे सकते। तो यहाँ पर देखो बच्चों, ईयर एंड कोर्स की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर महाराष्ट्र स्टेट कैंडिडेचर टाइप, जो महाराष्ट्र कैंडिडेट है उसके लिए वो इंडियन होना चाहिए, कोई एज लिमिट नहीं है। अब ये क्राइटेरिया देखो क्लियरली यहाँ पर दिया हुआ है कि 45% एटलीस्ट जो है होना चाहिए ग्रुपिंग ओपन कैटेगरी के लिए, एंड 40% मार्क्स होना चाहिए कोई ओबीसी अदर बैकवर्ड क्लास है या जितने भी बैकवर्ड क्लास हैं, साथ ही इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यानी ईडब्ल्यूएस वाले के लिए, या तो जो फिजिकली डिसेबल्ड लोग हैं उनके लिए, ओके। लेकिन ये 45% क्या सिर्फ पीसीएम है या कुछ अलग भी कर सकते हैं, तो वो जानना है कि अगर आपका पीसीएम या पीसीबी में ग्रुपिंग नहीं हो रहा तो कोई और क्या रास्ता है। तो इसको डिटेल में हम पढ़ते हैं। यहां पर देखेंगे पास्ड एचएससी और its equivalent examination with physics and mathematics as compulsory subject. समझ में आ रहा है क्या? फिजिक्स और मैथमेटिक्स को कंपलसरी आपको ग्रुपिंग में लेना है। जैसे पीसीएम है तो उसमें से सी छोड़ दो, फिजिक्स और मैथ्स होना चाहिए। पीसीबी में सी छोड़ दो, फिजिक्स और बायोलॉजी ले सकते हैं। तो अभी फिलहाल हम फिजिक्स और मैथ्स को पकड़ेंगे। फिजिक्स और मैथ्स के आपके मार्क्स टोटल में कंपलसरी लेने हैं। अगर आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों मिला के तीनों मिला के हो रहा है, <clears throat> अगर हम बात करेंगे यहाँ पर कि अगर आपका, यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि फिजिक्स फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की बात कर रहे हैं, तो आपको फिजिक्स का जो मार्क्स पकड़ना है और मैथ्स का मार्क पकड़ना है। अगर केमिस्ट्री का मार्क्स लेके आप ओपन कैटेगरी हैं और आपका 135 प्लस हो रहा है तो कोई तो इशू ही नहीं है, और रिजर्व कैटेगरी वाले के लिए 120 या उससे ज़्यादा हो रहा है कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों लेके ओपन कैटेगरी के बच्चों को 135 नहीं हो रहा, रिजर्व वाले को 120 नहीं हो रहा, तो ऐसे में आप केमिस्ट्री के मार्क्स को हटा सकते हैं ग्रुपिंग के लिए, लेकिन फिजिक्स और मार्क्स मैथ्स के मार्क्स लेना पड़ेगा। केमिस्ट्री की जगह पर एकदम ध्यान से सुनना बेटा, एकदम ध्यान से सुनना क्या बता रहा हूं। केमिस्ट्री की जगह पर आप कौन-कौन से सब्जेक्ट को रिप्लेस कर सकते हो, तो सबसे पहले है देखो physics and mathematics as compulsory subjects along with one of the chemistry ले सकते हो, बट आपका केमिस्ट्री नहीं हो रहा है तो और बायोटेक्नोलॉजी ले सकते हो, वो भी नहीं हो रहा है, और आप बायोलॉजी के साथ ग्रुपिंग कर सकते हो, और वो भी नहीं हो रहा है तो टेक्निकल वोकेशनल सब्जेक्ट ले सकते हो, आपको कोई वोकेशनल सब्जेक्ट था वो भी नहीं हो रहा है तो और Computer साइंस जैसा इलेक्ट बाइफोकल का सब्जेक्ट ले सकते हो, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी आईटी ले सकते हैं, और यहां पर देखेंगे ओके इंफ्रो इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस और एग्रीकल्चर और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स और बिजनेस स्टडीज, ओके ऐसे सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। ठीक है, जो भी आपके सब्जेक्ट है, Computer साइंस के बदले अगर कोई बाइफोकल सब्जेक्ट है, इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो भी वो कंसीडर होगा। यहाँ पर जो लिखा है टेक्निकल वोकेशनल सब्जेक्ट जैसे है इस तरह से। और अगर आपका समझो फिजिक्स में समझो 46 मार्क है, मैथ्स में 48 मार्क है, बट केमिस्ट्री में 36 आ गया, अब इस केमिस्ट्री की वजह से आपकी ग्रुपिंग नहीं हो रही है, है ना, 45% नहीं हो रहा है। लेकिन समझो कि आपको बायोलॉजी सब्जेक्ट था और बायोलॉजी में ज़्यादा मार्क्स है, 50 मार्क्स है, तो केमिस्ट्री के बदले बायोलॉजी ऐड कर दो। या तो समझो कि आपको आईटी सब्जेक्ट था बच्चों, आपको क्या था आईटी सब्जेक्ट, और इस आईटी सब्जेक्ट में समझो हंड्रेड में से 50 मार्क्स है, तो आप क्या करेंगे पीसीएम के बदले पीएम और आईटी की जो मार्क्स है उनका ग्रुपिंग करके 45% यानी 135 प्लस लाने की कोशिश करेंगे। देखो यहाँ 135 हो गया। अब इस आईटी के बदले Computer साइंस हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, कोई टेक्निकल कोर्स हो गया, कोई बायोटेक्नोलॉजी हो गया, जो भी आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट था बाईफोकल वगैरह, वो सब्जेक्ट ले सकते हैं। ओके, तो जरूरी नहीं कि पीसीएम ही लें। तो ये ग्रुपिंग क्राइटेरिया अब आपको कंफर्म हो जाएगा। आप अपना रिजल्ट देखिए कि आपको पीसीएम ग्रुपिंग नहीं हो रहा तो केमिस्ट्री छोड़ के यहाँ पर देखिए स्क्रीन पर जो सब्जेक्ट दिख रहे हैं आप पढ़िए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, है ना, ये दिया हुआ है इस तरह से, उसमें से कोई सब्जेक्ट है उसके मार्क्स को ऐड करके ग्रुपिंग हो रहा है क्या। तो ये हो गया पूरा सीटी सेल की तरफ से जो आया हुआ है। ओके, ये ब्राउचर जो है इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं पूरा कि क्राइटेरिया क्या है। जो बच्चे आ, देना चाहते हैं नीट, तो नीट को पीसीबी का जो परसेंट है आपको पता ही है पीसीबी के अंदर 50 परसेंट होना चाहिए। और जो बच्चे नाटा देना चाहते हैं तो वो भी आपको पता है, ओके, कि नाटा देने वाले बच्चों के लिए, एक मिनट, नाटा वालों के लिए पीसीएम जो है वो 50 परसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से है। अब ये ग्रुपिंग आपको समझ में आ गया होगा। जो पीसीएम वाले बच्चे हैं, MHT-CET देना चाहते हैं, वो बिल्कुल टेंशन मतलब केमिस्ट्री के बदले कोई भी सब्जेक्ट जो है वो ले सकते हो। इसका जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। इसके साथ ही बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अब MHT-CET की तैयारी करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि बस एकदम भले ट्वेल्थ में कम आ गया लेकिन मैं एक बड़े कॉलेज में जाऊँ और ज़्यादा परसेंटेज लेकर आऊँ। तो इस बार आप लोग के लिए ये फ़ायदा है कि आपका पूरा का पूरा जो एडमिशन है आने वाले इंजीनियरिंग कोर्स का या फार्मेसी एग्रीकल्चर का, वो पूरा का पूरा सीईटी के बेस पर होने वाला है। उसमें ट्वेल्थ का कोई भी मार्क्स ऐड नहीं होगा, लेकिन नेक्स्ट ईयर से ट्वेल्थ का फिफ्टी परसेंट और सीईटी का फिफ्टी परसेंट ऐड होने वाला है। तो आप लोग में से कोई ड्रॉप लेना चाहते तो मत लो, इस साल ही दे दो। इस साल डिलीटेड सिलेबस जो है वो नहीं आने वाला है सीईटी में, लेकिन अगले साल जो डिलीटेड सिलेबस है वो भी आने वाला है। और जो बच्चे अभी भी ऐसे हैं कि मैंने तैयारी नहीं चालू की है, तो आने वाले पाँच अगस्त के बाद से ये MHT-CET exam है, अगर वो चाहते हैं कि वो इसकी तैयारी करें और एकदम बेस्ट तरीके से, तो आपको पता है कि मैथ्स फिफ्टी परसेंट होता है, पूरे दो सौ मार्क में से सौ मार्क का मैथ्स होता है इस एग्जाम में। तो मैथ्स की पूरी तैयारी मैं करवा रहा हूँ। आने वाले तेरह जुलाई से, तेरह जून से, आने वाले तेरह जून से हमारी टॉपर्स बैच लॉन्च हो रही है और जो होने वाली है हमारे खुद के ऐप Dinesh Sir App के ऊपर। ये जो टॉपर्स बैच है ये पूरा का पूरा मैथ्स जो है उसकी आपकी तैयारी कराएगी और मैथ्स के अंदर आपको पूरे के पूरे जो लेटेस्ट पीवाईक्यू 2021 के हैं टॉपिक वाइज पूरा सिलेबस कवर करते हुए बताने वाले हैं, जिसके अंदर मॉक टेस्ट देने वाले हैं, बहुत सारी डिटेल में चीज़ें भी बताने वाले हैं, नोट्स भी देने वाले हैं और पूरी तैयारी आपकी यहाँ पर होने वाली है मैथ्स की। तो मैथ्स की गारंटी मैं ले रहा हूँ। ये होने वाला है Dinesh Sir App पर तेरह जून से ये कोर्स चालू होगा और ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये का ये कोर्स है। ओके, एक्चुअल में ऐप के ऊपर आपको एक हज़ार दो सौ निन्यानवे दिखेगा, उसमें तीन सौ रुपये का एक कूपन अवेलेबल है जो ग्यारह जून तक अवेलेबल रहने वाला है। वो माइनस होकर नौ सौ निन्यानवे प्लस इंटरनेट चार्जेस आ जाता है और इतने में आपकी पूरे मैथ्स की तैयारी हो जाएगी। ये कोर्स चालीस दिन का है, लेकिन मैं इसको पचास से पचपन दिन तक लेने वाला हूँ, जिस दिन तक आपकी सिटी एग्जाम नहीं होती, और पूरा तैयार करके देने वाला हूँ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, MHT-CET की शुरुआत से तैयारी करने के लिए मेरे साथ जुड़ सकते हो। ओके, बिल्कुल इस तरह से ऐप के ऊपर, इस डिजिटल बोर्ड के ऊपर पढ़ाऊंगा जैसे यूट्यूब पर पढ़ाता हूँ, पर्सनल तरीके से होगा, लेटेस्ट पीवाईक्यू होंगे, एक्सपेक्टेड जो एग्जाम के क्वेश्चन है वो भी आपको दिए जाएंगे। पिछले साल भी महा रिवीजन से ही सब कुछ आया था, ठीक है। तो ये सारी ग्रुपिंग क्राइटेरिया आपको मैंने समझा दी और जो तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए भी मैंने बता दिया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जरूर आइए, मिलिए। चलो मिलते हैं ऐप के लेक्चर्स में और यूट्यूब पर।